तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME Tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी, अपना ख्याल रख रही होगी। आज की कहानी सुनाऊं उससे पहले एक बार फिर आपको बता दूं कि KuKu FM app पर भी तमाम तरह की कहानियां आती हैं, आप अपने मनपसंद की कहानियां सुन सकते हैं, चाहे वो क्राइम की हो, थ्रिलर हो, biography, audio biography. CRIME Tak family के लिए क्राइम 50 है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है। और ऐसी तमाम कहानियों में भारत की पहली जासूस, लेडी जासूस नीरा आर्य की भी कहानी है, Neera Arya first lady spy, तो वो भी आप सुन सकते हैं। और ऐसी ही तमाम कहानियां हैं जिसको आप KuKu FM app पर सुन सकते हैं। अब आते हैं आज की कहानी के ऊपर। ये कहानी भी एक कहानी जो है, ये एक जासूसी कहानी है। इससे पहले मैंने इसी CRIME Tak की बहुत सारी कहानियों में कुछ ऐसे जासूसों के बारे में जिक्र किया था जो india के लिए जासूसी करते थे। वो Pakistan गए, लंबे वक्त तक जासूसी की। और ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, अपनी जवानी खपा दी और जब वापस लौटे तो उन्हें हमने, हमारी सरकार ने अपनाने से मना कर दिया। अब इसे किसे दोषी ठहराएं ये कहना मुश्किल इसलिए कि ये शुरू से है कि अगर किसी को जासूसी की दुनिया में उतारा जाता है या भेजा जाता है किसी पड़ोसी मुल्क या कहीं और जासूसी करने के लिए, तो अमूमन गवर्नमेंट, ये सिर्फ हमारे देश की नहीं बल्कि विदेशी अलग-अलग देशों की भी है, रिकॉर्ड पर वो उसे अपनाने से इनकार कर देते हैं। प्रिंस की आपको कहानी सुनाई थी, इसके अलावा और भी कई कहानियां ऐसी सुनाई जो Pakistan में रहे जासूसी की, यहाँ तक कि टाइगर की कहानी। तो कई बार जब वो अपने सब कुछ गंवा कर आते हैं तो यहाँ कुछ नहीं मिलता, खाली हाथ रहते हैं। लेकिन बहुत कम ऐसी मिसालें हैं जहाँ पे कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में, किसी ना किसी शक्ल में ऐसे जासूसों को अपनाया गया। हालांकि एक आधा अधूरा अपनाना है जिसकी आज कहानी सुना रहा हूँ। एक ऐसा हिंदुस्तानी जासूस जो Pakistan गया, पकड़ा गया, वहाँ की अदालत ने उसे 14 साल की सज़ा सुनाई। 14 साल बाद वो देश लौटता है, यहाँ आता तो सब कुछ बिखरा हुआ, जो उसकी अपनी सरकारी नौकरी है वो जा चुकी है, कोई अपनाने मानने को तैयार नहीं कि हमारा है। वो दर दर की ठोकरें खाता है, निचली अदालत से लेकर हाई कोर्ट से लेकर देश की सबसे बड़ी अदालत तक पहुंचता है। और इसी महीने कुछ दिन पहले आखिरकार इस देश की सबसे बड़ी अदालत अपना एक फैसला सुनाती है, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट फैसला। तो ये फैसला क्या, क्यों, उससे पहले इस कहानी को समझ लीजिए। ये कहानी है महमूद अंसारी नाम के एक जासूस की, जो भारतीय, इंडियन, हिंदुस्तानी, और हमारी इंटेलिजेंस एजेंसियों ने, खुफिया एजेंसियों ने उसे जासूसी के लिए Pakistan भेजा। अब इसे क्यों चुना गया उसकी भी एक वजह थी। दरअसल महमूद अंसारी राजस्थान का रहने वाला, राजस्थान के कोट, कोटा इलाके का। उस वक्त, अब तो इनकी उम्र काफ़ी लगभग 75 साल है, तो महमूद अंसारी कोटा के रहने वाले और ठीक ठाक परिवार से पढ़े लिखे। इसके बाद इनकी डाक विभाग में नौकरी लग जाती है, सरकारी नौकरी, कोटा में ही, और ये कोटा में ही पोस्टेड थे। रेलवे स्टेशन के बराबर में ये डाक विभाग का दफ्तर था, पोस्ट ऑफिस जो होता है, और वहाँ पे ये ठीक ठाक सीनियर पोजीशन पे काम कर रहे थे। इनकी शादी हो चुकी थी, बीवी का नाम वहीदन। इसके बाद एक बेटी भी हुई इनको, जिसका नाम फातिमा रखा। खुशहाल परिवार, सब कुछ ठीक ठाक और सब जिंदगी सही चल रही थी। महमूद अंसारी के कुछ रिश्तेदार pakistan में रहा करते थे। बंटवारे के बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई जिसमें बहुत सारे लोगों के रिश्तेदार pakistan में, कुछ यहाँ हैं। तो ऐसे ही महमूद अंसारी के कुछ रिश्तेदार उनके ननिहाल के तरफ से वो pakistan में थे, कराची में और अलग अलग शहरों में। तो अक्सर pakistan से ख़त आया करता था। अच्छा, नाइन्टीज़ के बाद ये जो तिरानवे हुआ, फिर बाकी चीज़ें हुई, भारत pakistan के रिश्ते बहुत ज़्यादा ख़राब हुए। उससे पहले कुछ वक्त तक ठीक ठाक थे। तो अक्सर रिश्तेदारों के ख़त आया करते थे। अब ये खुद डाक विभाग में काम करते थे, ख़त आता, ख़त पढ़ते, जवाब भी देते अपने रिश्तेदारों को। लेकिन pakistan से आने वाले ऐसे ख़तों पर अपनी खुफिया विभाग की भी नज़र होती है कि कौन क्या भेज रहा है। तो इत्तेफाक से जब महमूद अंसारी एक सरकारी कर्मचारी और उनके पास pakistan से ख़त आ रहे हैं, तो उन ख़तों पे भी नज़र है। उस ख़तों के ज़रिए पता चला कि महमूद अंसारी के बहुत सारे रिश्तेदार pakistan में हैं और यहीं से इस जासूसी की दुनिया की बुनियाद पड़ी। कुछ वक्त के बाद कुछ लोगों ने महमूद अंसारी को कांटेक्ट किया और कहा कि आप देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, वतन के लिए कुछ करना चाहते हैं। उन्होंने कहा मैं करना चाहता हूँ। तो उन्हें कहा गया पहले कि आप तैयार हैं कि नहीं। उन्होंने पूछा क्या करना है। उन्होंने कहा pakistan के बारे में कुछ जानकारियां देनी है, चाहे वहाँ की सेना हो या बाकी, जिससे हमारे देश को मदद मिल सके। काफ़ी इनको समझाया गया। इसके बाद महमूद मान गए। उन्होंने कहा ठीक है, मैं अपने देश के लिए काम करने को तैयार हूँ। फिर उन्हें कुछ ट्रेनिंग दी गई और इसके बाद उन्हें जयपुर ट्रांसफ़र कर दिया गया। अब उन्होंने कहा कि ये कोटा से जयपुर क्यों? तो उन्होंने कहा ये हमारे उसका मुहिम का हिस्सा है। अब ये जयपुर चले गए। जयपुर पोस्ट ऑफिस में इनका ट्रांसफ़र तबादला, हालांकि मुश्किल भी आई क्योंकि फैमिली यहाँ पर कोटा में, लेकिन ये जयपुर चले जाते हैं। जयपुर जाने के बाद अब जयपुर में ये काम कर रहे हैं, उधर उनको ट्रेनिंग भी दी जा रही है। और फिर ट्रेनिंग देते देते आखिरकार वो वक्त आ जाता है जब महमूद अंसारी को pakistan भेजने की तैयारी पूरी हो चुकी थी। उन्हें कहा जाता है कि अब pakistan जाना है। अब ट्रेनिंग के बाद आमतौर पे चूँकि इतने वो भी नहीं है कि बहुत ज़माने से एजेंसी के लिए काम कर रहे, एक आम आदमी, एक पोस्ट ऑफिस में काम करने वाला सरकारी कर्मचारी पता नहीं काम कर पाएगा नहीं कर पाएगा। तो ऐसी चीज़ों के लिए बहुत बड़े काम, सेंसिटिव काम के लिए रिस्क लेने से पहले ट्रायल पीरियड होता है।
तो महमूद अंसारी को भी पहले ट्रायल पे pakistan भेजा गया। राजस्थान के ही बॉर्डर से उन्हें कहा गया, यहाँ से बॉर्डर पार कराया गया और वहाँ जो हमारे अपने आदमी थे एजेंसी के, खुफिया ब्यूरो के, उनका एक शख्स बॉर्डर के उस पार आया और उनको लेकर कराची पहुंच गया। ये बात है 1976 की। 76 में अलग-अलग महीने में ये महमूद अंसारी को pakistan भेजा गया। पहली बार जो वो गए तो तीन दिन के लिए गए। तीन दिन में जाकर अपने रिश्तेदारों से भी मिले, मिल मिल कर वापस आए। यहाँ लगा अब जो हैंडलर थे अपने खुफिया एजेंसी के कि हाँ ये जाकर काम कर सकते हैं। तो पहले मिशन से वो खुश, इसके बाद फिर इनको दूसरे मिशन पे भेजा गया, इस बार सात दिन रहे। बट ये ट्रायल था। ये दो बार pakistan होकर आ गए। अब इसके बाद दिसंबर का महीना आता है और दिसंबर के महीने में अब इस बार चूंकि महमूद अंसारी दो बार कामयाबी के साथ बॉर्डर पार करके वहाँ अपने जो हैंडलर था उसके साथ pakistan के अलग-अलग शहरों तक पहुँच गए, फिर बाहिफाजत लौट आए, पकड़ में भी नहीं आए, किसी को शक भी नहीं हुआ, तो अपनी एजेंसियों को लगा कि चलो ये काम के हैं। अब उन्हें तीसरी बार भेजा जाता है दिसंबर 1976 में, और इस बार इस हिदायत के साथ कि उन्हें वहाँ के अलग-अलग सैन्य ठिकानों की कुछ जानकारी, तस्वीरें, कुछ इन्फॉर्मेशन वो निकाल कर लाना है। अब चूंकि रिश्तेदार भी थे महमूद के वहाँ पे, तो उनके लिए थोड़ा आसान भी था। अब वो तीसरी बार जाते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन निकालते हैं, सारे इन्फॉर्मेशन को कोड वर्ड में, ये भी ट्रेनिंग दी गई थी ताकि अगर किसी के हाथ लग जाए तो ये समझ में नहीं आए कि ये क्या इन्फॉर्मेशन है, क्या लिख कर ले जा रहे हो। तो सारी इन्फॉर्मेशन उसे किस दिन में निकाला, कोड वर्ड में सारी चीज़ें लिखी और उस कोड वर्ड को जिस कागज़ पर लिखा उसे कॉलर के अंदर छुपाया ताकि अगर रास्ते में कहीं तलाशी हो तो पकड़ में ना आए। छुपाने के बाद अब वो फिर वापस pakistan सरहद पर और वहां से राजस्थान सरहद पर दाखिल होना, जैसे पहले दो बार हो चुके हैं। लेकिन इस बार किस्मत ने धोखा दे दिया। हुआ ये कि जो उनका उधर से हैंडलर या गाइड था, जो हमारी एजेंसी का आदमी था, जो इससे पहले दो बार बॉर्डर छोड़ चुका था, पार करा चुका था, उसी के साथ जैसे ये बॉर्डर के करीब पहुंचते हैं महमूद अंसारी, वो गाइड पाकिस्तानी रेंजर के साथ मिलकर सारी चीज़ें उन्हें बता देता है। मतलब वो डबल क्रॉस कर गया, वो एक तरह का डबल एजेंट था, अपनी एजेंसी से भी पैसा ले रहा और pakistan से भी। उसने पाकिस्तानी रेंजर को बता दिया कि महमूद अंसारी इससे पहले भी दो बार आया है, तीसरी बार है और ये कुछ जासूसी के चक्कर में आ रहा है। अब रेंजर को जब ये पता चला तो ठीक बॉर्डर के पास महमूद अंसारी को रंगे हाथ पकड़ लिया गया। महमूद अंसारी से पूछा गया, उन्होंने बताया हम तो रिश्तेदार से मिलने आए, लेकिन फिर तलाशी हुई। अब उस तलाशी के दौरान कॉलर से वो पेपर मिल गया जिसमें कोड वर्ड में सारी चीज़ें, सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई थी। अब कोड वर्ड में एक नोट का मिलना आपके शक को यकीन में बदलने के लिए इतना ही काफ़ी है। अब रेंजर्स पकड़ लेते हैं, इसके बाद आर्मी के हवाले करते हैं pakistan सेना के, और ये तारीख थी जिस दिन पकड़ाए उस दिन 12 दिसंबर 1976, 12 दिसंबर 1976। पकड़ने के बाद अब उनसे उस नोट वोट के बारे में पूछा जाता, तब शायद Pakistan में आर्मी का रूल था। तो पकड़ा गया महमूद अंसारी को, पूछताछ हुई, अब इनके ऊपर टॉर्चर शुरू की, कौन हो क्या हो, जो होता है एक जासूस के साथ। 1976 दिसंबर गिरफ्तारी हो चुकी है। अब इधर महमूद अंसारी इससे पहले दो बार गए, तीन और सात दिन में लौट आए। इसके बाद अब इक्कीस दिन में लौटना था, बता कर गए थे, लेकिन बाईस तेईस चौबीस पच्चीस दिन हो गए, महमूद अंसारी घर नहीं लौटे। अब घर वालों को फिक्र हो रही है। <clears throat> इस जासूसी की जो पहली शर्त होती है वो ये कि आप क्या कर रहे हैं, आप कहाँ जा रहे हैं, आप परिवार वालों को नहीं बताएंगे, अपने फैमिली को नहीं बताएंगे। तो महमूद अंसारी ने भी अपनी बीवी को ये बात नहीं बताई कि वो खुफिया एजेंसियों के लिए जासूसी करने के वास्ते Pakistan जा रहे हैं। उनका यही था कि हम इधर उधर कहीं हैं, देश में ही है। अब महमूद अंसारी वापस नहीं आ रहे तय वक्त पर, इक्कीस दिन बाद लौटना था। उस वक्त इनकी बेटी थी जिसकी उम्र थी ग्यारह साल, नाम फातिमा। धीरे धीरे वक्त बीता, महमूद अंसारी का कुछ पता नहीं, वो उनके दफ्तर गए, उधर डाक विभाग को भी कुछ पता नहीं। अब डाक विभाग को ये मालूम नहीं कि महमूद अंसारी क्या काम कर रहे हैं और किसके लिए कर रहे हैं और बिना बताए वो छुट्टी पर कहाँ है। इससे पहले गए थे तो एजेंसी ने संभाल लिया, अब लेकिन यहाँ लंबा वक्त हो गया, वो लौट नहीं रहे। डाक विभाग भाई एक सरकारी कर्मचारी है, बिना बताए ड्यूटी से गायब, तो वहाँ पे भी एक्शन होगा। अब धीरे धीरे वक्त बीत रहा है, डाक विभाग भी इंतज़ार कर रहा है, इधर बीवी और बेटी इंतज़ार कर रही है, महमूद अंसारी का कोई खबर नहीं उनकी। अब इधर फैमिली ख़ानदान में बात फैल गई, महमूद अंसारी गायब है। ससुराल वाले थोड़े दबंग टाइप लोग थे, उन्होंने ढूंढा, कहीं से नहीं मिला। अब लोगों को महमूद अंसारी की बीवी वहीदन पर ही शक हो गया कि उन्होंने अपने शौहर को कहीं गायब करवा दिया या उसका कत्ल करवा दिया, क्योंकि हर तरफ ढूंढ लिया, कोई रोड एक्सीडेंट में डेथ हो गई, ये हो गई, ये तमाम चीज़ें बातें हुई। लेकिन फिर उन्हें ये शक हुआ कि कहीं ना कहीं महमूद अंसारी की गुमशुदगी के पीछे उनकी अपनी बीवी वहीदन का हाथ है। अब ससुराल वालों ने उन्हें ही कातिल मान लिया। अभी तक लाश नहीं मिली, कुछ हुआ नहीं, लेकिन वो जुल्म का दौर शुरू हो गया और हर एक ने शक की निगाह से वहीदन को देखना शुरू किया। छिहत्तर से अठहत्तर आ गया, 1976 में गायब हुए थे, सोलह बारह दिसंबर को, और 78 आ गया। कोई खबर नहीं इन दो सालों में। और अब दो सालों में पूरे खानदान को, हर एक को यकीन हो गया कि महमूद अंसारी अब इस दुनिया में नहीं है। और उनकी गुमशुदगी सिर्फ ये नहीं कि गुम है, सबको ये यकीन हो गया कि उनकी मौत हो चुकी है और कातिल कोई और नहीं, उनकी बीवी है। अब इधर एक बच्ची ग्यारह बारह महीने की, अब वो तीन साल की होने जा रही है, शौहर गायब है, जो घर में घर चलता था नौकरी से, पैसे के सारे जरिए बंद हो गए। किसी तरह वहीदन के पिता, उनके भाई ने, उनके वालिद ने उनकी मदद की, लेकिन कब तक।
इधर ठीक दो साल के बाद जब सब कुछ उम्मीदें खत्म हो गई थी, अचानक एक रोज वहीदन को एक खत मिलता है। उन्होंने खत खोला। यह खत Pakistan से आया था और खत भेजने वाला कोई और नहीं, उनका शौहर महमूद अंसारी थे। उस खत में उन्होंने अपनी पूरी कहानी लिखी। पहली बार उन्होंने कहा कि मैं Pakistan में हूँ, Pakistan की इस जेल में बंद हूँ, मुझे हिंदुस्तानी एजेंसियों ने भेजा था, मैं जासूसी करता हूँ और कुछ वजह थी जिसकी वजह से तुम्हें नहीं बताई, लेकिन अब मैं मुसीबत में हूँ और जेल में बंद हूँ। और उन्होंने वहाँ पूरा पता वता भी भेज दिया। अब जब ये आया तो पहली बार खुशी के भी आंसू थे और इधर गम भी कि Pakistan की जेल में बंद है, अब उन्हें कैसे लाया जाए, ना इतने पैसे ना बाकी चीज़ें। तो इधर से भी जवाब गया। अब यहाँ से ख़त आने जाने का सिलसिला दोनों तरफ से शुरू हो गया, लेकिन रास्ता नहीं मिल रहा था। उधर 1976 से 78 आ गया, दो साल हो गए। दो साल के बाद वहाँ की आर्मी ने, आर्मी की कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया और महमूद अंसारी को 1978 में जासूसी के इल्ज़ाम में गुनहगार मानते हुए उन्हें उम्र कैद की सज़ा सुनाई। चौदह साल उम्र कैद तब वही था वहाँ जो हमारे यहाँ है, फोर्टीन ईयर्स। और इसके बाद उन्हें जेल भेज दिया गया। अब 78 में सज़ा सुना दी गई, जेल भेज दिया गया। इधर 78 में घर वालों को पता कि वो Pakistan की जेल में है। अब बीवी उनकी इधर उधर भटक रही है, छोटी बच्ची है, वो डाकघर भी जाए। उधर पोस्ट ऑफिस ने कहा कि अब दो साल हो गए बिना जानकारी के वो गायब हैं। उन्होंने उनकी नौकरी ख़त्म कर दी, बर्खास्त कर दिया। तो उधर से भी पैसे वैसे का कोई अब इंतज़ाम नहीं, घर चलाना मुश्किल। अब वहीदन जो एक वक्त में अपने ही पति के कत्ल का इल्ज़ाम झेल रही थी, अब शौहर के ज़िंदा होने की खबर मिली, लेकिन मददगार कम, बेटी को भी पालना, घर कैसे चलाएं। उन्होंने अठारह अठारह घंटे तक सिलाई के काम किए और पैसे कमाने, बेटी की परवरिश पढ़ाई के लिए फिर सब्जियां बेची। घर के टीवी से लेके बाकी जितनी चीज़ें थी वो सारी चीज़ें बेच डाली। एक एक कर बिकता गया घर का सामान, बर्तन तक, घर चलाने के लिए, पेट पालने के लिए। और इधर वो बेटी की भी परवरिश कर रही हैं, खुद काम कर रही हैं, हॉस्पिटल में भी काम किया, सिलाई दो दो बजे रात तक की, सब्जियां बेची, जहां से जो भी उम्मीद होती कि यहाँ से कुछ पैसे कमा सकते हैं वो काम किया। और उधर लगातार अपने शौहर को यहाँ से फिर कपड़े और बाकी चीज़ें भी भेज रही हैं कि उनको ज़रूरत हो। धीरे धीरे वक्त बीतता गया, लगभग साढ़े तेरह साल बीत गए। 1979 का दौर आ गया, उन्नीस सौ नवासी अस्सी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन। इस दौरान में <clears throat> जो महमूद अंसारी थे, इनकी जेल के कुछ डिप्टी सुपरिंटेंडेंट और एक में से एक दो से दोस्ती हो गई। अब वो उन्हें पेन कागज़ भी ला कर देते। वहाँ उन्हें पता चला कि हमारे बहुत सारे भारतीय ऐसे हैं जिनकी सज़ा पूरी हो गई, लेकिन पाँच सात साल से वो फिर भी अंदर हैं क्योंकि उनकी कोई सुनवाई नहीं। उन्होंने ऐसे तमाम लोगों की अर्जियाँ बनानी शुरू की, चूँकि पढ़े लिखे थे महमूद अंसारी, और उसको अदालत तक पहुँचाने का काम किया जेल के एक डिप्टी सुपरिंटेंडेंट की मदद से। अदालत में वो सारी अर्जियाँ गई, बहुत सारे हमारे हिंदुस्तानी भाई रिहा हो गए, क्योंकि ऑलरेडी रिहा हुए थे लेकिन फिर भी पाँच सात साल से बंद थे। फिर उन्होंने अपनी भी अर्जियाँ लगाई। आखिरकार 1979 में वहाँ की अदालत ने लगभग साढ़े तेरह साल की कैद पूरी हो गई तो महमूद अंसारी को रिहा करने का हुक्म सुना दिया। रिहाई के बाद अब ये कि कहाँ जाएं, तो पहले उनको भारतीय एम्बेसी में वहाँ दूतावास है वहाँ ले जाया गया। वहाँ ये हुआ कि हाँ इंडियन है ये, फिर वहाँ कुछ वक्त रहे और फिर उनको बॉर्डर के रास्ते वापस हिंदुस्तान भेजा गया। अब वो एटीज़ में अस्सी के आसपास हिंदुस्तान पहुँचते हैं। लगभग साढ़े तेरह पौने चौदह साल के बाद महमूद अंसारी अपने घर कोटा पहुंचते हैं। जिस बेटी को वो ग्यारह महीने की छोड़ कर गए थे, अब वो लगभग पंद्रह सोलह साल की हो चुकी थी। यहाँ एक तरफ खुशी भी थी, लेकिन दूसरी तरफ वो घर की हालत को देखकर उदास भी होते हैं। और फिर उनके ऊपर और भी जो पहाड़ टूटता है वो ये कि इस पीछे में उनकी नौकरी भी चली गई सरकारी। अगर वो यहाँ होते और नौकरी कर रहे होते तो शायद उनकी रिटायरमेंट की जो साल थी वो 2007 थी, 2007 में रिटायर होते, पेंशन भी मिलता। अब वो वहाँ डाक विभाग जाते हैं तो पता चलता कि इनकी तो नौकरी चली गई। उन्होंने पूछा क्यों, तो उन्होंने कहा आप बिना बताए हुए इतने लंबे वक्त तक गायब थे। उन्होंने कहा भाई हम तो इस मिशन पे थे। उन्होंने कहा हमारे को इस बारे में कोई जानकारी नहीं। अब जो खुफिया ब्यूरो का अफसर इनको कमांड देता था, जिसके दायरे की ये टच में थे, जिनसे बात होती थी, बदकिस्मती ये कि उनकी मौत हो गई। अब कड़ी से कड़ी आगे नहीं जुड़ रही है, कोई ऐसे पेपर नहीं, कोई ऐसे दस्तावेज नहीं जिससे वो साबित करें। इधर नौकरी गई, उधर कोई मानने को तैयार नहीं कि ये जासूस हैं। वो कोर्ट पहुंचते हैं, कोर्ट में फरियाद करते हैं, कोर्ट हाथ पैर जोड़ लेता है, लोअर कोर्ट की इसमें कुछ नहीं कर सकते। वो हाई कोर्ट पहुंचते हैं, हाई कोर्ट का इलाहाबाद, वो आपके राजस्थान हाई कोर्ट, वहाँ की हाई कोर्ट कहती है कि हमारे जुरिस्डिक्शन से बाहर का मामला है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। डाक विभाग अपने पल्ला झाड़ लेता है उनकी नौकरी को लेकर। करते करते आखिरकार वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचते हैं और सुप्रीम कोर्ट जाकर अपनी पूरी कहानी अपने वकील के जरिए रखते हैं कि मैं एक जासूस, मैं यहाँ पहले डाक विभाग में नौकरी करता था और उसके बाद मुझे ये भेजा गया और मैं वहाँ चौदह साल तक जेल में रहा, फिर मैं यहाँ लौट कर आया, मेरी नौकरी चली गई, मेरी उम्र अब इतनी हो गई, वहाँ तकलीफ़ें यातनाएं इतनी दी गई कि बर्फ़ की सिल्लियों पे सिलाया सुलाया जाता था, मारा जाता था, पीटा जाता था, पहले ज़ख्म दिए जाते थे, फिर उसका इलाज भी कराते थे वही जेल के लोग, लेकिन फिर भी उन्होंने भेज दिया जब उनकी सज़ा पूरी हो गई।
लेकिन अब यहाँ कोई मानने को तैयार नहीं। मानना तो मानना, जो मेरी अपनी अच्छी खासी नौकरी थी वो तक चली गई और उम्र मेरी हो गई अब इतनी, क्या करूं मैं अब, कहाँ नौकरी करूं, कैसे परिवार पालूं। एक बेटी है, एक बीवी है, और बेटी की वजह से आज हम लोग जिंदा हैं क्योंकि बेटी ने हम लोगों को सहारा दे रखा है। बट कब तक? ये सारी चीजें सुप्रीम कोर्ट में गई। सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा इसके ऊपर लंबी बहस हुई। अभी जो चीफ जस्टिस ऑफ india है उदय उमेश ललित, यू यू ललित, इनकी और एक मिस्टर एस रविंद्र भट्ट, दो जजों की बेंच बैठी महमूद अंसारी के इस केस को सुनने के लिए। लंबी बहस हुई, पूरी कहानी आई इनके सामने। इस बहस के बाद इसी शायद ट्वेल्थ सितंबर को, अभी लास्ट टू लास्ट वीक या लास्ट वीक, चीफ जस्टिस और रविंद्र भट्ट की बेंच ने अपना एक फैसला सुनाया। अब यह फैसला कई मानों में एक ऐतिहासिक फैसला भी है और इस फैसले के बारे में सोचने और सुनने दोनों चीजें हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये Pakistan में रहे, सजा काटी, हम इन चीजों को मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा लेकिन एक शख्स जो जासूसी करने के लिए जाता है, कोई भी देश उससे अपना पल्ला झाड़ लेती है, ये बाकायदा कहा गया है, और वो उसको अपनाना अपनाती नहीं है। और ये सिर्फ हमारा नहीं बल्कि दुनिया के हर देशों का दस्तूर है। ये ठीक नहीं है, लेकिन इसमें क्या किया जा सकता है, क्योंकि जब यही नियम है तो ये भी सच है लेकिन कि महमूद अंसारी ने चौदह साल सजा काटी और चौदह साल वहां रहे, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि वो हमारे जासूस थे। लेकिन जिस तरीके से उन्होंने इन सालों में तकलीफें उठाई, उनकी नौकरी गई, उसे देखते हुए हम सरकार से कहते हैं कि उन्हें पांच लाख रुपए का मुआवजा दिया जाए। अब इस पे महमूद अंसारी के वकील ने कहा कि जज साहब ये पांच लाख रुपए बहुत कम है, रकम बढ़ाई जाए। इस पे सुप्रीम कोर्ट मान गई और इस पांच लाख को उन्होंने दस लाख कर दिया और कहा कि ये दस लाख रुपए अगले तीन हफ्ते के अंदर अंदर महमूद अंसारी को दे दिया जाए। तीन हफ्ते मतलब इसी सितंबर के महीने के खत्म होने से पहले पहले दस लाख रुपए उन्हें दिया जाए। जब ये दस लाख रुपए देने का फैसला सुनाया सुप्रीम कोर्ट ने, तो सरकारी वकील ने यह कहकर ऑब्जेक्शन किया कि मिलॉर्ड अगर ये दस लाख रुपए दिया जाए तो इससे ये लगेगा कि हम ये मान रहे हैं कि महमूद अंसारी हमारे जासूस थे जिन्होंने Pakistan में भारत सरकार के लिए जासूसी की, तो ये कहीं से भी ठीक नहीं होगा। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम ये मुआवजा उनकी तकलीफों और बाकी चीज़ों और नौकरियों को देखते हुए दे रहे हैं। इस मुआवजे को देने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि ये भारत के लिए Pakistan में जासूसी कर रहे थे और ये Pakistan भारतीय एजेंसी के जरिए भेजे गए थे। तो ये बात कि भारत सरकार महमूद अंसारी के मालिक है, उनके कहने पे गई, ये हम नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ये मुआवजा मिलना चाहिए। इस पर सरकारी वकील ने कोई आपत्ति नहीं की। अब ये फैसला आया, इस फैसले के बाद सबसे ज्यादा महमूद अंसारी की बेटी ने कहा कि हमें इंसाफ तो मिला लेकिन इंसाफ नहीं मिला। फातिमा का यह कहना था कि पूरा परिवार तहस नहस हो गया इन सालों में। उसके फादर ने, उसके वालिद ने देश के लिए जासूसी की थी और ये सारी तकलीफें सही, कुर्बानियां दी, लेकिन उसका सिला क्या मिला। उनका कहना है कि अगर यही चीज़ कोई देश का जवान आर्मी में कोई करता तो शायद उसे मेडल और बाकी चीज़ें भी मिलती, लेकिन यहाँ कुछ नहीं है, बल्कि शायद ये जो 10 लाख का मुआवजा है ये भी कुछ नहीं, इससे ज़्यादा तो इस केस को लड़ने और बाकी चीज़ों में घर के बर्तन तक बिक गए। और अगर वो ना जाते जासूसी करने तो 2007 में वो रिटायर होते और एक सीनियर पोस्ट पर रिटायर होते और उसकी पेंशन से ही पूरा गुजर बसर बाकी की ज़िंदगी बड़ी आराम से हो सकती थी। लेकिन नौकरी चली गई, पेंशन का सवाल ही नहीं है, और कुल मिलाकर एक मुआवजा मिला है 10 लाख रुपए। 1976 में Pakistan जाना, 1979-80 में हिंदुस्तान आना, और हिंदुस्तान आने के बाद 80 के बाद से आप ये देखिए कि 20 साल उधर और 22 साल इधर, 44 साल, 44 साल तक अलग अलग महकमों में, अलग अलग अदालतों में महमूद अंसारी ने मुकदमा लड़ा, 44 साल तक, फिर भी किसी ने नहीं अपनाया, किसी ने नहीं माना। आज महमूद अंसारी 75 साल की उम्र के हो चुके हैं और कुल जमा इस देश के लिए जो उन्होंने कुर्बानी दी और अपनी अच्छी खासी नौकरी परिवार को छोड़ कर गए, उसका जो सिला है वो 10 लाख रुपए मुआवजा है। ये सिर्फ महमूद अंसारी की कहानी नहीं है। मैंने आपको बताया शुरू में ही कि इसी CRIME TAK की इसमें कई ऐसे लोगों की मैंने आपको कहानियां सुनाई हैं, जो बल्कि फिरोज़ जो प्रिंस की बात कर रहे हैं वो तो 22-24 साल तक रहे, अब तो उनके अभी भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुए, अभी दिल्ली में है और कुछ नहीं हुआ। तो ऐसे अनगिनत लोग हैं जिन्हें हम बेशक देश के नाम पे भेजते हैं, लेकिन जब वो पकड़े जाते हैं तो हम उनसे पल्ला झाड़ लेते हैं। तो उनका भी परिवार होता है, उनकी भी फैमिली होती है। कहीं ना कहीं हमारी सरकार को एक ऐसी पॉलिसी होनी चाहिए कि बेशक खुलेआम ना सही, क्योंकि ये भी समझने की बात है कि अगर हम उसके बाद ओपनली, जैसे अदालतों के ज़रिए या सरकार के ज़रिए, स्कीम के ज़रिए, अवार्ड के ज़रिए उन्हें पैसे और वो सारी चीज़ें दें, तो फिर ये हो जाएगा कि pakistan कहेगा कि देखो अभी जो वहाँ पे पकड़े हुए हैं, गिरफ्तार हैं, अभी बहुत सारे लोग अभी भी हैं, तो कहेगा कि देखो ये झूठ बोलती है सरकार, ये इनके जासूस हैं, अभी मना कर रहे हैं, जब ये छूट के जाएंगे तो इनको पैसा देंगे, मुआवजा देंगे, नौकरी देंगे, तो फिर ये हमारे उल्टा पड़ेगा। तो जो, और ये तो है नहीं कि ये जासूसी का सिस्टम बंद होने वाला है, वो जब तक है, जब तक दुनिया है तब तक वो एक दूसरे देश के खिलाफ जासूसी होती रहेगी। तो जैसे अभी कुलभूषण, तो ये केस पे असर पड़ सकता है, तो इसीलिए ओपनली ना सही, लेकिन ऐसे लोग जिनको हम, जो अपनी जान जोखिम में डालकर परिवार को छोड़कर जासूसी करने किसी भी देश जाते हैं, गोपनीय तरीके से, गुपचुप तरीके से कम से कम एक समझौता हो सकता है कि ठीक है तुम पकड़े गए या तुम आए, हम तुम्हें सम्मानित नहीं कर सकते, तुम्हें मेडल नहीं दे सकते, तुम्हें पैसे ओपनली नहीं दे सकते, मुआवजा नहीं दे सकते, गुपचुप तरीके से तुम्हें जो भी रकम है वो मिलेगी, चाहे एक मुश्त मिले या अलग अलग तरीके से मिले, और तुम्हारा परिवार सफ़र नहीं करेगा। ऐसी कोई ना कोई एक स्कीम होनी चाहिए जिससे लोगों को प्रेरणा भी मिले देश के लिए कुछ करने का और जाकर जासूसी करने का। तो देखिए अभी महमूद अंसारी और उनके परिवार ये फैसले से खुश तो है नहीं, खासतौर पर मुआवजे से। आगे क्या होता है मुझे मालूम नहीं, इसमें आगे जो भी अपडेट होगा आप तक ज़रूर पहुंचाऊंगा। तो कहानी में फिलहाल इतना ही, लेकिन आगे का अपना सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। केवल भाई सवानी, आज इनका जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे केवल भाई, और ये जतिन सवानी ने भेजा है। इसके अलावा दीपक शर्मा का भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे दीपक भाई। आशीष शर्मा जी ने भेजा और थैंक यू आपके मेल के लिए। सानवी, इनका भी आज जन्मदिन है, हैप्पी बर्थडे सानवी। लंबी चौड़ी एक लिस्ट है इनको विश करने वालों की, उनमें एक है गुलाब मान, इसके अलावा राजबाला, विनय, कमल, सुरेंद्र, रेणु, बिंदु, जारा फातिमा, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे है जारा। और शाउल हमीद ने भेजा है। साथ ही Vishal and Komal, husband wife है दोनों, एक का सोलह को था, एक को बीस को है, पर दोनों एक ही दिन मनाते हैं, यानी आज के दिन। तो विशाल एंड कोमल दोनों आपको हैप्पी बर्थडे, बहुत अच्छे से आप लोग बर्थडे मनाएं। मोहम्मद अफजल, इनका भी आज बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे मोहम्मद अफजल, और मोहम्मद इमरान ने भेजा है। साथ ही मुबाशिर आलम, तो इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे मुबाशिर। और अफशां आलम और शबनम परवीन, प्रवीण, बल्कि आफ्ताब आलम और शबनम प्रवीण, ये माँ बाप हैं मुबाशिर के, इन्होंने भेजा है। साथ ही कुहू, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे कुहू, और शिवम ने भेजा है। इसके अलावा फराना, इनका भी आज बर्थडे है, हैप्पी बर्थडे फराना। और फरमान मीर ने भेजा, उनकी सिस्टर हैं। गुरु अहमद, बल्कि सॉरी गुरु आनंद, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे गुरु। और भारत मोटवानी ने भेजा है। इसके अलावा अमन सिंह छत्तीसगढ़ से, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे अमन। साथ ही अजय पुरवाल मंगोलिया से, अजय भाई जल्दी आपकी वो कहानी सुनाऊंगा मैं जो Malaysian prime minister, ex prime minister की आपने कही है, कई बार मिस हो जाता है। <clears throat> साथ ही शिव सो सोंगरा हैं, प्रदीप यादव ने कहानी की फरमाइश की है, आमरेंद्र, शिवम और सत्यम, तीनों दोस्त, थैंक यू सो मच आपके प्यार के लिए। इसके अलावा सूर्यवीर राजपुरोहित, थैंक यू आपके इस प्यार के लिए। और एक तलफ़्फ़ुज़ इन्होंने सुधारा था मेरा, ली कार बूजियार, थैंक यू इसी तरह गलतियों की तरफ ध्यान देने के लिए, मतलब दिलाने के लिए माफ़ी। विनय सिंह ने कहानी की फरमाइश की। इसके अलावा अमृतांशु कुमार ने कहानी की फरमाइश की है, किशन किशन कुकड़िया हैं, इसके अलावा सबा हैं और Riya Khan, thank you so much आप दोनों का भी। और सरवर खान एक कहानी की फरमाइश की। इसके अलावा जवाहर चौबे जी ने एक कहानी की फरमाइश की है जो जल्दी पूरी करेंगे। तो आज कहानी में इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.